हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे channel mathematics by Azad sir में स्वागत है। और आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो बेटा शुरू करते हैं हम आज की worksheet. ये worksheet दसवीं क्लास के लिए है और गणित की worksheet है, worksheet नंबर 83। ये 8 फरवरी 2021 के लिए आई है। सही बच्चे अपना नाम लिखेंगे, अपने कक्षा अध्यापक या अध्यापिका का नाम। कहता है पुनरावर्ती, ये तीसरे चैप्टर के बेटा पुनरावर्ती है, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म। केस स्टडी के बेटा इसमें हमें प्रश्न पढ़ रहे हैं। तो देखिए केस स्टडी के नए प्रश्न आए हैं, तो आपको जानकारी इसके बारे में आपको कक्षा अध्यापकों ने करा दी होगी, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, रिया ने अस्सी रुपये में तीन कॉपियां और दो पेन खरीदे। अस्सी रुपये में तीन कॉपियां और दो पेन खरीदे, याद रखिएगा बेटा। उसके दोस्त सुनील ने कहा कि हर कॉपी की कीमत पच्चीस रुपये हो सकती है। पच्चीस या पिछहत्तर रुपये हो गए, तभी तीन कीमत कॉपियों की कीमत कितनी होगी, पिछहत्तर रुपये होगी। दो पेनों की कीमत पाँच रुपये होगी। अनुमान लगा रहे हैं बेटा, अगर तीन कॉपी पिछहत्तर रुपये की होगी तो, तो पाँच रुपये बचे हमारे पास अस्सी रुपये में से, यानी कि दोनों पेन पाँच रुपये के होंगे। और प्रत्येक पेन ढाई रुपये का होगा। अगर दो पेन पाँच रुपये के हैं तो एक पेन कितने का बेटा, ढाई रुपये का। अन्य मित्र दीपा को लगा कि एक पेन की कीमत ढाई रुपये बहुत कम है, वास्तव में कम है। एक पेन कम से कम सोलह रुपये का होना चाहिए, तो प्रत्येक कॉपी की कीमत भी सोलह एक पेन होगी। प्रत्येक कॉपी की कीमत भी सोलह एक पेन की कीमत के बराबर यानी कि होगी। आकाश ने भी रिया की तरह ही कॉपियां और पेन खरीदे हैं। एक अदर दूसरा बच्चा है बेटा आकाश, उसने भी कॉपी और पेन खरीदे। उसने चार कॉपियां खरीदी हैं और तीन पेन, और कुल मिला के एक सौ दस रुपये का भुगतान किया है, ठीक है बेटा। तो कहता माना एक कॉपी की कीमत एक्स है और पेन की कीमत वाई है, तो निम्न में से कौन सी युग्म की स्थिति को वर्णित करता है, कौन सी युग्म दी गई स्थिति को वर्णित करता है, बेटा हमको ये बताना है। तो बेटा हमें ये बताया, देखिए पहला क्वेश्चन है आपका कि एक पेन की कीमत कितनी है एक्स, सॉरी कॉपी की कीमत कितनी है आपके पास एक्स है। अगर एक कॉपी एक्स की है बेटा तो तीन कॉपी कितने की होंगी, तीन एक्स की होंगी। एक कॉपी एक्स की तो तीन कॉपी तीन एक्स की होंगी। और एक पेन बेटा वाई का है तो दो पेन कितने के होंगे, दो पेन दो वाई के होंगे। और कुल मिला के कितने रुपए दिए उसने, कुल मिला के दिए अस्सी रुपये, यानी कि प्लस का अस्सी रुपये, ठीक है। और आकाश ने कितने पेन खरीदे बेटा, चार पेन और तीन कॉपियां, चार पेन और तीन कॉपियाँ खरीदे हैं बेटा। तो चार पेन कितने के होंगे? चार एक्स के, और चार कॉपियाँ होंगी चार एक्स की, और तीन पेन होंगे तीन वाई के। तो कुल रुपए कितने हो गए बेटा? एक सौ दस रुपये दिए हैं। तो देखना होगा, देखिए बेटा हम इसको आगे थोड़ा करते हैं, इसको साइड में लेके चलते हैं। पहले क्वेश्चन हमने पढ़ लिया है अच्छे से अब। तो देखिए बेटा, पहले उसने दिया है कि तीन कॉपियाँ खरीदी हैं, एक कॉपी है एक्स की, तो तीन कॉपियाँ कितने की होगी बेटा? तीन एक्स की। और दो पेन खरीदे हैं, एक पेन है वाई का, तो दो पेन कितने के हो गए? दो वाई के। कितने रुपए दिए कुल बेटा? अस्सी रुपये। पहली समीकरण हो गई। फिर उसने चार कॉपी खरीदी है, एक कॉपी एक्स की, तो चार कॉपी कितने की होगी बेटा? चार एक्स की, गुणा कर देंगे। फिर उसने तीन पेन खरीदे, तो तीन पेन हो गए तीन वाई के, कुल मिला के रुपए दिए उसने एक सौ अस्सी, तो प्लस कर देंगे बेटा। तो ये आपकी समीकरण बननी चाहिए, तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर अस्सी और चार एक्स प्लस तीन वाई बराबर एक सौ दस। तो ये बेटा हमें दिखाई दे रहा है, ये कौन सा पार्ट है? ये हमारा बी पार्ट में यही आंसर हमारे हैं। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन क्या हो जाएगा? हमारा बी हो जाएगा। ठीक है बेटा, यहीं पर हमें दिखाई दे रहा है, तो सही उत्तर क्या है हमारा बेटा? बी है। तो देखिए बेटा आगे चलते हैं। अब कहते हैं इस रेखिक समीकरण युग्म के हल होंगे, इसके बेटा हल क्या है ये आपको अब बताने हैं। तो बेटा चलिए इसके हल हम बताते हैं क्या होंगे इसके हल। दूसरे क्वेश्चन के हल बेटा हमें बताते हैं, तो हम इसको पहले साइड में लेके चलें। हम ये जानते हैं क्योंकि उसने हल पूछा है कि अनेक हल हैं, दो हल हैं, अद्वितीय हल हैं, कोई हल नहीं है। तो हमें निकालना पड़ेगा कि ए वन बटे ए टू कितना है, बी वन बटे बी टू कितना है, सी वन बटे सी टू कितना है। तो हम जानते हैं बेटा जो पहली क्वेश्चन होती है जो एक्स के साथ होता है वो ए वन, जो वाई के साथ होता है वो बी वन, जो अकेली संख्या होती है वो सी वन। दूसरी क्वेश्चन में जो एक्स के साथ है वो ए टू, जो वाई के साथ है वो आपका बी टू होता है और अकेली संख्या आपकी सी टू होती है। ठीक है बेटा, ये बात हम जानते हैं। उत्तर हमारा बी है, ये भी हम जानते हैं पहले का। तो ए वन बटे ए टू निकाला, ए वन बटे ए टू निकाला बेटा, कितना आ गया वो? ए वन है तीन और ए टू है आपका चार, ये आ गया तीन बटे चार बेटा। फिर हम निकालेंगे बेटा बी वन बटे बी टू। जब बी वन बटे बी टू निकाला, बी वन है बेटा आपको दिखाई दे रहा है दो और बी टू आपको दिखाई दे रहा है कितना बेटा तीन। तो क्या बेटा ये बराबर दिखाई दे रहे हैं? ये तीन बटे चार है, ये दो बटे तीन है, ये बराबर नहीं है। तो हम लिख देंगे, तीसरा हमें करने की जरूरत नहीं, अगर शुरू के दो ही बराबर नहीं है तो बेटा हमने पढ़ रखा है कि तीसरा बराबर नहीं करते हम। जब ये बराबर नहीं होते तो हम जानते हैं जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू, इसका मतलब ये है कि इसके क्या है बेटा अद्वितीय हल है। तो किस पर निशान लगा देंगे बेटा? अद्वितीय हल पर। देखिए बेटा कौन सा हल है ये, अद्वितीय हल। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा हमारा सी, सही उत्तर हो गया सी।
ठीक है, फिर उसने पूछा है तीसरे भाग में एक कॉपी की सही कीमत क्या है। चौथे भाग में पूछा है एक पेन की सही कीमत क्या है। ठीक है, हम इसको करना पड़ेगा, जो हमारे उत्तर था हमारा समीकरण तो हमारी ये थी, इन दोनों समीकरणों को हम हल करेंगे और एक्स वाई की वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि पेन की कीमत कितनी है बेटा, वाई है, और कॉपी की कीमत कितनी है, एक्स है। ठीक है, तो चलिए बेटा करते हैं दोनों क्वेश्चन हम किस तरह से किया है हमने। देखिए तो बेटा समीकरण हमारी ये थी पहली और दूसरी, तो बराबर करने के लिए समीकरण एक को चार से गुणा, समीकरण दो को तीन से गुणा। समीकरण एक को बेटा चार से तथा समीकरण दो को तीन से गुणा करने पर समीकरण एक को बेटा चार से करी तो कितना होगा, चार तिया बारह हो गया, चार दूनी आठ हो गया, चार अट्ठे बत्तीस, यानी कि तीन सौ बीस हो गया बेटा जब पहली समीकरण को चार से गुणा करी। दूसरे समीकरण को बेटा तीन से करनी है तो तीन चौक बारह हो गया, तीन तिया नौ लिख दिया, ग्यारह तिया तैंतीस, यानी कि तीन सौ तीस हो गया। ये दूसरे समीकरण हो गया बेटा तीन से गुणा करने पर। उसके बाद बराबर हो गए एक्स वाले, तो निशान क्या कर दिया, चेंज कर दिया, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, दिखाई दे रहे हैं आपको। ठीक है, और लिख दिया घटाने पर, क्योंकि निशान चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, घटाने पर। प्लस के बारह एक्स से माइनस का बारह एक्स क्या हो गया बेटा, कट जाएगा, और ये माइनस का नौ है और आठ प्लस का है तो नौ में से आठ गया तो माइनस का वाई बचेगा। यहाँ पे तीन सौ दस में से तीन सौ बीस गया तो माइनस का दस बचेगा, और माइनस से माइनस क्या हो गया बेटा, कट गया, तो वाई का मान आ गया हमारे पास दस, वाई का मान दस आ गया। चलिए बेटा आगे करते हैं। अब y का मान दस समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक बेटा यही है, इसी के अंदर हम जो है रख देंगे। चलिए आगे चलते हैं। तो तीन एक्स ऐसे ही रहा बेटा, y की जगह कितना लिख दिया हमने, दस लिख दिया, y की जगह दस लिख दिया, बराबर में अस्सी है ही पहले समीकरण में। तीन एक्स ऐसे ही है, दो धाम बीस हो गया, बराबर में अस्सी है। संख्या संख्या एक तरफ, ये प्लस का बीस इधर आएगा हो गया बेटा, माइनस का बीस हो गया, और एक बचे हमारे साठ, और ये तीन जो था गया बट्टे में भाग में चला गया, तीन से काट दिया बेटा साठ हो कितना आ गया बीस, यानी कि कॉपी की कीमत कितनी आ गई बेटा बीस रुपये, और पेन की कीमत वाई यानी कि कितनी आ गई दस रुपये। वाई हमारा दस ही तो आया था। ठीक है, कॉपी की कीमत मानी थी एक्स, एक्स आ गई बीस रुपये, और पेन की कीमत आ गई आपके पास दस रुपये। तो देखते हैं बेटा इसका आंसर। उसने कॉपी की कीमत पूछी थी तीसरे भाग में, तीसरे भाग में उसने यही पूछा है कॉपी की सही कीमत क्या होगी, तो कितनी आई बेटा आपकी बीस रुपये आई, बी हो गया आंसर। और पेन की सही कीमत कितनी है बेटा दस रुपये हमने कैलकुलेशन करी तो, तो इसका आ गया ए बेटा आंसर। ठीक है, चौथे का ए आंसर सही हो गया। फिर पांचवें भाग में कुछ उसने कहा है कि यदि ऐसी पंद्रह कॉपियां और बारह पेन खरीदोगे तो कुल कीमत क्या होगी। तो चलिए बेटा इसका आंसर देते हैं। बेटा पंद्रह कॉपियों की कीमत हो जाएगी पंद्रह एक्स और बारह पेन की कीमत हो जाएगी बारह वाई। ठीक है, तो इसको बेटा यहाँ साइड में हम हल कर लेते हैं। चलिए बेटा बारह कॉपी हैं, पंद्रह कॉपी है और बारह पेन है, पंद्रह कॉपी बारह पेन। ठीक है बेटा, पंद्रह कॉपी होंगी बेटा पंद्रह एक्स की, और बारह पेन होंगे बारह वाई की, ठीक है बेटा। पंद्रह ऐसी रहा बेटा, एक्स का मान हम निकाल चुके हैं कितना, बीस, एक कॉपी बीस रुपए की है, ठीक है। और बारह ऐसी रहा, एक पेन कितने का बेटा, दस रुपये का है, दस लिख देंगे यहाँ पे वाई की जगह। पंद्रह की बीस से गुणा करिए बेटा, तीन सौ आ गया, और पंद्रह धाम एक सौ बीस आ गया। कितने आ गया बेटा ये, चार सौ बीस, जोड़ दिया दोनों को चार सौ बीस, यानी कि बेटा पंद्रह कॉपी और बारह पेन की कीमत कितनी है, चार सौ बीस है। तो देख लेंगे बेटा ऑप्शन हमारा, तो पंद्रह कॉपी और बारह पेन की कीमत बेटा कौन सा है ऑप्शन हमारा सी, सी हमारा क्या है इसका बेटा सही जवाब है, ठीक। अब देखते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है। तो देखिए बेटा दूसरा क्वेश्चन है, गीता अपनी चाची जी के साथ अपने भाई की शादी के लिए नए कपड़े खरीदने गई। वह अपने लिए एक ड्रेस और अपनी माँ के लिए एक साड़ी खरीदती है, ठीक है। एक ड्रेस खरीदे बेटा अपने लिए, माँ के लिए एक ही साड़ी खरीदी है। इस खरीदारी के लिए उसने कितने रुपए अदा किए, तीन हजार रुपये का भुगतान किया। परिवार ने सभी को ड्रेस और साड़ी बहुत पसंद आई, परिवार में सभी को ड्रेस और साड़ी बहुत पसंद आई बेटा। उसकी चाची जी ने कुल बारह हजार रुपये में समान कीमत वाली दो तो ड्रेस खरीदी हैं और पांच साड़ियां खरीदी हैं, बारह हजार रुपये में बेटा। एक साड़ी और एक ड्रेस है बेटा तीन हजार की, दो ड्रेस और पांच साड़ियाँ आपकी पाँच हजार रुपये की, सॉरी बारह हजार की, ठीक है। तो अब देखिए पहला पार्ट कहता माना कि एक ड्रेस की कीमत एक्स, ड्रेस की कीमत कितनी है बेटा एक्स है, और साड़ी की कीमत कितनी है बार वाई है, तो कौन सा रेखिक युग्म सही होगा। तो बेटा इसको हम साइड में कर लेते हैं, ड्रेस है एक्स की, साड़ी है वाई की। क्वेश्चन आपने पढ़ लिया है, आपको याद रहना चाहिए। ड्रेस आपकी कितने की है बेटा, ड्रेस है आपके पास एक्स की, ठीक है, और साड़ी आपकी कितने की है बेटा, साड़ी की कीमत आपकी वाई रुपये। बेटा जो अब साड़ी पहले खरीदी गई है वो एक साड़ी और एक ड्रेस खरीदी है, तो एक ड्रेस की कीमत है एक्स, एक साड़ी की कीमत होगी वाई, तो कुल मिला के उसने दिए हैं हमारे को तीन हज़ार रुपये का भुगतान करा है बेटा, ठीक है। फिर जो चाची जी थी उनकी, उन्होंने दो ड्रेस खरीदे, तो एक ड्रेस अगर एक्स की तो दो ड्रेस कितने की, दो वाई, दो एक्स की। एक साड़ी अगर वाई की और तो पांच साड़ी पांच वाई की, तो बेटा पांच साड़ी होगी आपकी पांच वाई की, और कुल मिला के उसने पैसे दिए हैं बेटा चाची जी ने बारह हज़ार रुपये। इस तरह से आपकी दो समीकरण बन गई। तो देख लीजिए बेटा एक्स प्लस वाई बराबर तीन हज़ार रुपये और दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह हज़ार रुपये, कौन सा ऑप्शन आपका है।
तो बेटा ऑप्शन है हमारे पास option number D, sorry option number कौन सा है बेटा, ए है हमारे पास, एक्स प्लस वाई बराबर तीन हज़ार और दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह हज़ार। ठीक है बेटा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। फिर उसने पूछा कि इस रेखिक समीकरण युग्म के हल होंगे। इस रेखिक समीकरण के हल कैसे हैं बेटा, देखते हैं हम। हम जानते हैं कि हमारा आंसर क्या है बेटा, ए है एक्स प्लस वाई बराबर तीन हज़ार और दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह हज़ार रुपये। तो इसको बेटा निकाल लेते हैं हम, इसको साइड में ले आके। कितना था हमारा, एक्स प्लस वाई बराबर तीन हज़ार, एक्स प्लस वाई बराबर हमारे पास था बेटा तीन हज़ार और दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर था हमारे पास कितना बेटा, बारह हज़ार। ठीक है जी, दूसरे समीकरण में लिख देते हैं नीचे बेटा, दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर है हमारे पास बारह हज़ार। ठीक है, तो बेटा ए वन बटे ए टू देखते हैं पहले, ए वन बटे ए टू, ए वन एक है बेटा, ए टू दो है तो कितना हो गया एक बटे दो। फिर बेटा बी वन बटे बी टू देखा और बी वन बटे बी टू जब हमने देखा ये एक बटे पाँच, ये हो गया ना ए वन बटे ए टू ये होता है। तो हमने पाया ये दोनों तो बराबर नहीं है बेटे, ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होता बी वन बटे बी टू के, तो हम जानते हैं कि इसके अद्वितीय हल होते हैं और ये प्रतिच्छेदी रेखाएं होती हैं। ठीक है, तो देखिए इसका आंसर किस तरह से देंगे हम, यहीं पर चलते हैं बेटा, इसका आंसर देने के लिए हमें इधर ही जाना पड़ेगा। ए वन बटे ए टू कहाँ है हमारे पास, कौन सा हल है ये जिनको ये प्रदर्शित करता है, तो ये है बेटा हमारी अद्वितीय हल। तो क्या है बेटा इसका आंसर सी हो जाएगा, क्योंकि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। तो अद्वितीय हल हो गया। और हम जानते हैं जो अद्वितीय हल वाली रेखाएं होती हैं वो सभी क्या होती हैं बेटा, प्रतिच्छेदी रेखाएं होती हैं। ठीक है, उसके बाद उसने पूछा है बेटा कि एक ड्रेस की कीमत बताइए क्या है और एक साड़ी की कीमत। ड्रेस को हमने एक्स माना है बेटा और साड़ी को हमने वाई माना है, इनके एक्स और वाई की कीमत हमें निकालनी है, तो इनको हम बेटा कर देते हैं सॉल्व। तो देखिए बेटा एक्स प्लस वाई बराबर तीन हज़ार था और दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह हज़ार, बारह हज़ार था। ठीक है, तो इस तरह से दो समीकरण हमारी बनी थी, इनको सॉल्व करा। समीकरण एक को सिर्फ क्या कर दिया हमने, दो से गुणा कर दिया, क्योंकि यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक है। तो समीकरण एक को दो से गुणा करिए, दो एकम दो हो गया, यहाँ पर भी बेटा एक ही है तो दो एकम दो वाई हो गया और दो तिया छः हज़ार हो गया, जब समीकरण एक को दो से गुणा कर दी। दूसरी समीकरण बेटा एक्स है दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह हज़ार, ऐसी है दूसरी समीकरण। निशान बेटा क्या करें इनके हमने चेंज करें हैं, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस, प्लस से तो माइनस, क्या लिख दिया यहाँ पे घटाने पर, तो प्लस के दो एक्स से माइनस का दो एक्स क्या हो गया बेटा, कट गया।
अब माइनस के पाँच है, प्लस का दो है, माइनस के पाँच में से दो गए तो तीन वाई बचेंगे माइनस के, काय के बचेंगे बेटा? माइनस के बचेंगे। और बारह हज़ार में से छः हज़ार गए तो माइनस के छः हज़ार बचे, ठीक है। तो माइनस से माइनस क्या हो गया बेटा? कट गया। और ये तीन कहाँ जाएगा बेटा? तीन गया बेटा बट्टे में, और तीन से फिर छः हज़ार को काट देंगे तो कितना आ गया हमारे पास? दो हज़ार आ गया। कितना आ गया बेटा? दो हज़ार आ गया, ठीक है। तीन से छः हज़ार को काटा तो दो हज़ार हमारा आ गया। अब y का मान दो हज़ार समीकरण एक में रख दिया। समीकरण एक क्या थी? X प्लस वाई बराबर तीन हज़ार, तो x तो ऐसे ही है, y की जगह कितना आ गया? दो हज़ार, बराबर में कितना बेटा? तीन हज़ार। दो हज़ार उठा के इधर लिया, काय का हो गया बेटा? प्लस है तो माइनस का हो जाएगा, तो x बराबर आ गया एक हज़ार। X बराबर कितना आ गया? एक, एक हज़ार। यानी कि अब ड्रेस कितने की है? ड्रेस का मूल्य माना था हमने x, ड्रेस का मूल्य माना था हमने x और x आ गया एक हज़ार रुपये। और साड़ी का मूल्य माना था हमने y, y आ गया हमारा दो हज़ार रुपये। तो देखिए बेटा आंसर इसका किस तरह से लिख देंगे, हम इसको बता देंगे इसका आंसर। हमें पता चल चुका है कि ड्रेस का मूल्य है एक हज़ार और साड़ी का मूल्य है दो हज़ार रुपये। ड्रेस का मूल्य कितना है बेटा? याद रखिएगा, ड्रेस का मूल्य एक हज़ार, साड़ी का मूल्य दो हज़ार। उसने पूछा ड्रेस, ड्रेस का मूल्य कितना था बेटा? कितना आया हमारा? एक हज़ार रुपये। फिर उसने पूछा साड़ी का मूल्य, साड़ी की कीमत कितनी है बेटा? दो हज़ार रुपये, ठीक है। इस तरह से हमारा आंसर हो गया और ये पूरी worksheet भी हमारी कंप्लीट हो गई। उम्मीद करते हैं बेटा आपको worksheet अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।